राजधारी जैपूर में जारी मस्जिद रसिडेंट की विरूद में आज काफी नाट के मूर देखने को मिला है बता दे कि आज हमले को लेकर विरूद कर रही चाहसी और चोर्यासी साल की बुजूर भूखरताल पर बैट रही थी जैसे तेसी उन्हें समझाइस कर भूखरताल को रोगा गया है विरूद कर रही डेलिगेसर नहीं मामली को लेकर आज जम्मी की नमास की बाद ही जैपूर पुलिसायुक्त से पुलिस उच्च अदिकारी से मुलकात की है और मामली में नई कमेटी की तुरंथ ही खारश करने की मांग की गए है इस पर पुलिस की ओर सी कहा गया है कि मामली में जारी जाच में अगर पुरानी कमेटी के खलाफी नतीजा आता है तो क्या भी जाच कुमान कर विरूद को रोगने के लिए तयार होगी इस पर पुरानी कमेटी की बुजुर्गों ने पुलस को इस पश्टी देकर कहा है कि हमने 40 पीजों के सरकारी महर वाली पुखता सबूत दिये हैं ऐसे पहली से ही पुलस इतनी आस्वस्त कैसी है कि जाश में पुरानी कमेटी का दाबाग खारश कर दिया जागा बदादे के मामली को लेकर भुखताल की चेताबनी देने बाली 46 वर्सी है बजुर्गाजी अब्दुल कयम को आज उनकी तब्यत खराब होने की बज़े से भुखताल को रोक दिया गया है और पुलस ने समचाशती कर भुखताल रोक दी है आज हमारी मां बेनों को बारा हफते हो गए मस्जित के लिए मदर से के लिए लड़ते वे रोज रोज यही चल रहा है वकबोर्ट पे कोई मतलब सुनवाई करने को तयान नहीं है कोई ऐसा भी नहीं कि कोई एक बड़ा अधिकारी आकर के पूछ ले आप लोगों के क्या तकलीफ है क्या परिशानी है क्यों आप लो लोग है ना इत्ती दूप में खड़े होते हैं मतलब बहुत ही मतलब अफसोस की बात है मतलब मुसल्मानों का कौम का इत्ता मतलब कौम पिछड़ गई है कि मतलब हक की बात बोलने के अंदर भी मतलब उनको सोचना पड़ रहा है सबसे बड़ा आज देश के अंदर मुद्धा यह है जैसे कि बेरोजगारी खतम है यह लोग यह चाते हैं कि मस्जिद को हड़पकर हडप लें रोजगार तो मिल नी रहा तो क्या करेंगी मस्जिद को बेज बेज करके यह अपना रोजगार चलाएंगे बहुत ही ज्यादा अफसोस की बाते हैं और तों पर भी किसी को तरस नहीं आ रहा हमारी माबें बारा हफ्ते हो गएं कम से कम रेगुलार आ रही हैं दो दो घंटे धूप के अंदर खड़ी रहती हैं वकपोड आप मतलब अब तो ऐसा लग रहा है कि आप कोई शहीद हो जा परिसान हो रही है कि इनकी बात सुननी जाए या कोई अपना आदमी बेच बेच के बात करें कि वह इससे इतने टाइम हो गया वह नौबत आये उसके बाद मानेंगे वह संती कुर्वा करना चाहरा है लेकिन वह नहीं मानते हैं सर फुटवाल के बाद ही मानें गई किरिया क कि पतिकिरिया करेंगे मतलब वैसे नहीं करेंगे मेरति स्वावालेकूं आज ये बार्वा हफता हो चुका है हमें पर प्रोटेस्ट करते हुए पिछले बारा हफते से हमारी मा बेन हैं और ये महले की निवासियां प्रोटेस्ट कर रहे हैं सिर्फ अपने मदर्सी को बचा हमारे 90 साल की बुजरूग जो हजरात हैं उन पर कभी शांती भंक का आवरोप लगाया जाता है कभी हमारी कमीटी के उपर हिसाब ना देने का आवरोप लगाया जाता है हर तरह से हमें दबाया जा रहा है हर तरह से हमें डराया जा रहा है किसी तरीकी की कोई सुनवाई नह झाल लो